हेलो फ्रेंड, chess 2.0 में आपका स्वागत है। तो लास्ट मंथ मैंने एक ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन किया था जो कि ग्रैंड मास्टर विदित गुजराती और ग्रैंड मास्टर सौम्या का था। तो मैंने उसमें कुछ क्लासेस ली थी और उसके बाद क्लासेस के बाद एक टूर्नामेंट का वहाँ पे आयोजन हुआ था, ऑनलाइन टूर्नामेंट था, तो chess डॉट कॉम के ऊपर ही था। टूर्नामेंट बेसिकली ब्लिट्ज टूर्नामेंट था और उसमें फाइव प्लस थ्री का जो था फॉर्मेट था गेम का। उससे पहले एक थीम बेस्ड टूर्नामेंट हुआ था, मैं उस गेम को भी बताऊंगा, वो अलग वेरिएशन था, उसके ऊपर अलग से एनालिसिस जो भी हुई थी एनालिसिस हुई थी। लेकिन जो ये था सिंपल ब्लिट्ज गेम था, इसमें नाइन राउंड थे और मेरी भी नाइन पोजीशन आई थी, नाइन राउंड नाइन पोजीशन, वाह क्या कॉम्बिनेशन है नाइन्टी नाइन का। ओके, uh, मैं आपको इस सीरीज़ से एक एक अपने गेम बताना बताना चाहता हूँ कि मैंने उसमें क्या गलतियाँ की हैं और और मेरे लोग कंपटीशन थोड़ा थोड़ा टफ भी था। तो जो भी मैं अपनी जितनी भी चीज़ें मैंने उसमें सीखी हैं, गलतियाँ की हैं, मैं आपको वो बताना चाहता हूँ ताकि आप उसको ना करें। ओके, तो यहाँ पे मेरे ब्लैक पीसेस थे और वाइट पीसेस में आ, कोई नायर राजेश किशन था। I don't know what is that, but मुझे लगा नायर राजेश किशन हो, आई होप मैं सही हूँ। तो गेम की शुरुआत जो हुई ई फोर से हुई है, सिंपल ई फोर पॉन। फिर मैंने अपना सिसिलियन डिफेंस किया, उसके बाद नाइट एफ थ्री आया और मैंने नाइट सी सिक्स चला। फिर उसके बाद डी फोर आया, आ, ये सिसिलियन ब्रेक, और उसके बाद C takes D four, knight takes D four, I I played E six. फिर उसके बाद यहाँ पे नाइट सी थ्री आया। तो बेसिकली जो पॉइंट होता है यहाँ पे, जो इनिशियल जो प्लेयर होते हैं उसमें मैं बिशप को यहाँ पे पिन करता हूँ और उसके बाद कोई यहाँ पे बिशप को लाने की सोचता है और मैं यहाँ पे नाइट को विन कर सकता हूँ। एक सिंपल सा ट्रैप है जो इनिशियल लेवल में बिगनर्स को आ, काम करता है, क्योंकि ये सात सौ पच्चीस की रेटिंग है तो मुझे लगा ये क्या पता ये ट्रैप चल जाए, तो मैंने वो ट्राई किया, बट वो चला नहीं। नाइट गया मेरा, नाइट टेक सी सिक्स और मैंने पॉन से ले लिया बी टेक सी सिक्स। मैं इस पॉन से भी ले सकता था, बट यहाँ पे ये क्वीन उसको ले लेता और फिर मेरा किंग जो होता वो कैसल का राइट जो होता उसको नहीं मिलता, फिर तो मेरे को ये पॉन से लेना ही था। ठीक है, तो उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे आया बिशप। बिशप का पॉइंट इस पॉन को बेसिकली सपोर्ट करना था ताकि फ्यूचर में कभी मैं नाइट ये नाइट चलूँ तो यहाँ पे इसको सपोर्ट मिल सके। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आया नाइट एफ सिक्स।
तो सिंपल सा मेरा वही पॉइंट था कि इस पर प्रेशर बनाओ और साथ में जो कैसल है उसको एक्टिवेट करूँ अपने। फिर मैंने वो नाइट ले लिया। बेसिकली मेरा पॉइंट ये था कि जो ये पॉन है वो डबल हो जाएंगे और मेरे पास एक वीकनेस मिल जाएगी वाइट के एरिया में अटैक करने के लिए। तो ये मैंने करा और उसके बाद यहाँ पे कैसल हुआ और यहाँ पे बिशप ई थ्री आया। ई थ्री सेंट्रलाइज कर दिया बिशप को, ओके। फिर उसके बाद मैंने पॉन पुश किया। मैं मैंने सोचा कि ये ब्रेक होगा, उसके बाद मुझे थोड़ा बहुत बिशप के लिए भी रूम मिलेगा और कुछ प्ले मिलेगा। बट वो ई फाइव आया जिससे अटैक हुआ मेरे नाइट में। तो मैंने सोचा नाइट को बैक ला के इस पर दोबारा से अटैक बनाऊंगा, जो मैंने किया। तो इस पॉन पे दोबारा से अटैक बनाया। तो यहाँ पे एफ फोर चला गया उसको सपोर्ट करने के लिए। तो वाइट अच्छा खेल रहा था, नो डाउट। उसके बाद मैंने आ, सोचा कि चलो सेंटर में अपने जो पॉन है उसकी एक चेन बना लेता हूँ वाइट पे और यहाँ से अटैक करता हूँ क्वीन साइड से। फिर उसके बाद बिशप को बैक लेके गए। पॉइंट यही था कि मैं बिशप पे अटैक होता तो बिशप को हटा के शायद यहाँ से इसको लाने की ट्राई कर रहा है वाइट यहाँ पे। तो मैंने जो है वाइट पे भी अटैक बनाया जो बिशप था। फिर आया बिशप ई टू और उसके बाद queen A five. Queen A five का पर्पज़ मेरा इस पॉन पे अटैक करना था, ताकि सिंपल समय मतलब ऐसा कुछ सोच नहीं रहा था, जो मैंने वीकनेस बनाई थी उसी पे अटैक करना था। तो मैं सिंपल chess खेल रहा था, ऐसा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं खेल रहा था यहाँ पे। मैंने बोला कि रेटिंग भी कुछ खास नहीं है तो मैं सिंपल खेल रहा था। बट यहाँ अलग ही चाल चली जा रही थी। आ, मेरे स्पॉन वीक वीक पॉन पे अटैक किया जाएगा। अब फ्यूचर में वीक होगा बेसिकली। ये अगर रुक हटता और शायद ही क्वीन कहीं से आ जाती यहाँ पे तो चांसेस बन सकते थे। तो मैंने उस उसको हटाया यहाँ से जी सिक्स करके और उसके बाद वो बिशप वापस किया, बिशप एफ थ्री। मैंने वो पॉन लिया, weak pawn, queen takes C three और उसके बाद सेकंड बिशप ने अपना एक्टिविटी दिखाई। तो ये डार्क बिशप जो है वो पॉइजन दिखा रहा है अपना, मतलब जहरीला बिशप है मेरे लिए। <laughs> तो ये आया, मैंने यहाँ जो ओपन फाइल थी उसमें अपने रुक को लगा दिया और उसके बाद फिर रुक बी वन आया। तो इस रुक पे अटैक हो रहा था लेकिन ये डिपेंडेंट था।
तो मैंने सोचा कि चलो पहले बिशप को आगे करते हैं, अगर आ, उसके बाद पहले बिशप को डेवलप करके कहीं मैं इस पॉन को पुश करूँ और यहाँ कहीं अटैक बनाऊँ। तो मेरे को ज़्यादा कुछ ऐसा मिला नहीं, पर मैं करने की कोशिश कर रहा था। बट ये बिशप यहाँ घुसे जा रहा था इस तरीके से, तो ये वाइट भी अपने प्लान पे पूरी तरह से सही चल रहा था। तो मैंने अटैक किया, मैं सोच रहा था यहाँ से चेक दूँ, मैं मतलब सोच तो रहा था, बट मैंने सोचा कि पहले क्वीन पे अटैक बनाऊँ और इसका सपोर्ट होगा और इस फाइल पे मैं अपना कंट्रोल करूँ। तो मैंने ये चला रुक बी बी एट, फिर क्वीन यहाँ पे एक्सचेंज करने का ऑफ़र दिया वाइट ने क्वीन ई वन करके, तो मैंने क्वीन को ले लिया। तो आगे रुक टेक्स ई वन, वाइट ने रुक से ले लिया क्वीन को, और उसके बाद मैंने पॉन पे अटैक बनाए, दोनों जो पॉन थे वीक उन पे अटैक करने की सोची। आई थिंक मुझे और अच्छे से खेलना चाहिए था, कुछ बिशप को डेवलप करना चाहिए था कहीं पे, बट ठीक है। और यहाँ पे जो ये बिशप है, ये वाइट का बिशप, डार्क बिशप, जो जहरीला बिशप है, वो यहाँ पे बिल्कुल जो राजा है मेरे उसको ब्लॉक कर दिया उसने बिल्कुल एक तरीके से। मैं हो सकता था मुझे ये पॉन पुश करके यहाँ से थोड़ा बहुत रास्ता बनाना चाहिए था और यहाँ से ये रुक यहाँ पे अटैक करता, तो ये प्लानिंग भी उतनी सक्सेस नहीं थी मेरी, बट ठीक है। ये रुक यहाँ से कहीं हटना चाहिए था। मैं इस रुक को एलिमिनेट करने की पूरे उसमें था कि ये किसी तरह से एलिमिनेट हो जाए और उसके बाद जो मेरे पॉन है वो क्वीन बन जाए, मैं प्रमोट कर सकूँ। बट यहाँ पे मैंने पॉन लिया, ठीक है, रुक टेक्स ए टू, और उसके बाद ये पॉन पुश हुआ, इस पॉन को बचाया। तो मैंने सोचा कि ये पॉन फ्री का है तो मुझे ये पॉन ले लेना चाहिए था, बट मैंने इसको रुक को सी टू पे लेके गया और जो ये रुक था इसको, जो ये ओपन फाइल थी, इन ओपन फाइल में उसको आने का मौका दिया। तो ये मेरी एक पहली गलती है इसमें, जो मुझे नहीं देना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया वाइट ने, ऑफ कोर्स जो ओपन फाइल थी सबसे पहले जो अनडिफेंडेड मेरा पीस था बिशप, उस पर अटैक बनाया। तो मैं इस बिशप को कहीं मूव करता, सपोज़ कहीं भी मूव करता, तो मेरे ये पॉन जाना ही था, तो मुझे ये पॉन भी बचाना है बेसिकली। और उसके बाद ये क्या करता, यहाँ आता और मेरे पास चेकमेट की पूरी थ्रेट थी, मेरा गेम ओवर होता। ऑब्वियस सी बात, ये पावरफुल मूव थी।
और उसके बाद मैंने क्या किया, इसको मेरे को डिफेंड करना ही था, मतलब फोर्स था मेरे लिए कि इसको डिफेंड करना है। और उसके बाद फिर से जो ये था नाइट पे अटैक हुआ। अब मुझे नाइट भी बचाना है, तो मुझे ये नाइट हटाना था और इसको रोकना भी था यहाँ पे आने से, क्योंकि अगर ये रुक यहाँ पे आ जाता हमारे बी एट पे तो उसके बाद मेरी चेकमेट थी, मुझे मतलब कोई बचा नहीं सकता था। ऑफकोर्स बीच में ये आते बट उससे कुछ फ़ायदा नहीं होता, तो मुझे नाइट को वहाँ पे चलना ही था। फिर रुक वहाँ पे गया और उसके बाद गेम इसी सीक्वेंस में कुछ देर तक चला और उसके बाद रिपीटेशन के बाद ये ड्रॉ हो गया। तो मुझे यहाँ पे जो मैंने गलती की है बेसिकली इस पॉइंट पे, इस रुक को मेरे को यहाँ पे से इसको मौका नहीं देना था यहाँ आने के लिए। इनफैक्ट मुझे कहीं बिशप को मूव करना था ताकि अगर ये आता तो मैं इसको डिफेंड करता यहाँ से नाइट से, तो मेरे पास कुछ चांसेस और होते और मैं आप फिर नाइट को ले जाता और मेरे ये हो जाता, ब्लॉक हो जाता। तो काफ़ी अच्छा गेम था जो मैंने मिस किया यहाँ पे। और मतलब वाइट ने भी अच्छा खेला, आई डोंट नो हाउ, <laughs> और या तो मैंने ख़राब खेला, जो भी है, पर ये गेम अच्छा था। तो इसमें जो डार्क बिशप था, जो पॉइजनस बिशप था, तो इसका नाम मैंने रखा Easy Dark Poison, बिकॉज ये मेरे लिए Easy Game था क्योंकि रेटिंग के हिसाब से, बट नहीं हो पाया कभी-कभी। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा और मैं इसकी नेक्स्ट जो है गेम इसके बाद मेरे आएगा। तो आज के लिए इतना ही।